बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बेकरी स्टाइल में drum stick बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने छः अदद chicken के लेग ले लिए थे, उनको मैंने पानी डालकर उबाल लिया। तकरीबन बीस मिनट मैंने इनको उबाला था और फिर मैंने इनको ये श्रेड कर लिया बिल्कुल अच्छी तरह। ये देखें, और मैंने इनकी हड्डियाँ भी रख ली और यहाँ पे मैंने तीन बड़े आलू ले लिए थे, उनको भी मैंने उबाल कर इनको मैंने छान कर इस बॉल के अंदर डाल दिया। अब ये जितना भी chicken श्रेड किया हुआ है मैंने, ये सारा मैं इसके अंदर डाल दूँगी आलू के अंदर। ये देखिए, मैंने सारा chicken इसके अंदर डाल दिया। अब इसके अंदर कुटी लाल मिर्च वन टीस्पून, नमक वन टीस्पून, तीन टेबलस्पून हरा धनिया, एक छोटी सी मैंने प्याज ले ली थी मीडियम साइज़ की, उसको मैंने बारीक चॉप कर लिया, वो मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया। दो हरी मिर्चें उसको मैंने कूट लिया था और वन टीस्पून अदरक लहसुन पिसा हुआ। आप इसका पाउडर भी डाल सकते हैं, वन फोर टीस्पून मैंने पेस्ट डाला था इसके अंदर। इस, इसके अंदर सोया सॉस जाएगा वन टेबल स्पून और चिली सॉस वन टेबल स्पून। अब इन सब चीज़ों को आप हाथ की मदद से मिक्स कर लें या फिर आप मैशर की मदद से इसको मैश कर लें। ये देखें, मैंने अच्छी तरह मैंने इनको मिक्स कर लिया। अब हाथों को हल्का सा ग्रीस करके ये हड्डी लेंगे और इसके अंदर हम इसकी drum stick बना लेंगे। थोड़ा सा मिक्सचर लेकर हम इसके ऊपर हड्डी के ऊपर इसको चिपका देंगे अच्छी तरह दबा दबा कर। ये देखें, ऐसे ही हमने इसको दबा दबा कर अच्छी तरह इसको साथ लगाना है ताकि ये सारा मिक्सचर जो है वो हड्डी के साथ चिपक जाए। इसी तरह मैं बाकी सारे बना लूँगी drum stick. हाथों को लाजमी ग्रीस कीजिएगा, फिर ये चिपकेंगे नहीं हाथों के साथ। यहाँ पे मैंने दो अंडे ले लिए, इनको अच्छी तरह हम फेंट लेते हैं। जी, मैंने फेंट लिए हैं अंडे। अब एक drum stick उठाएंगे, इसको हम एक प्लेट में मैंने मैदा रख लिया था, उसको मैदे में पहले सबसे पहले हम कोट करेंगे। चारों तरफ मैदा लग जाना चाहिए। फिर हम इसको अंडे में डिप करेंगे। और इसको ब्रेड क्रम्स में हम कोट कर लेंगे। इस तरह ये बहुत ही क्रिस्पी से बनेंगे, बिल्कुल बेकरी स्टाइल जैसे बेकरी से मिलते हैं हम। अब आप घर में बनाएं आराम से।
साफ़ सुथरे ये घर में हर चीज़ें तैयार करें। ये देखें मैंने इसको सारे को मैंने कोट कर लिया, पहले मैदे में, फिर अंडे में और फिर मैंने ब्रेड क्रम्स में। इसको आप कोट करके फ्रीज़र में भी रख सकते हैं। तकरीबन दो हफ्ते तक ये आराम से रख सकते हैं। आप इसको फ्रीज़र से निकालें और गर्म करके ऑयल में इसको इंजॉय करें। यहाँ पे मैंने ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया था। इसको हम इसमें डालकर ऑयल के अंदर और इसको हम फ्राई कर लेते हैं। अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाएगा तो फिर हम इसको निकाल लेंगे और इंजॉय करेंगे। ये देखिए एक तरफ से ये फ्राई हो चुके हैं। अब इसको हम पलट देंगे। कितना प्यारा कलर आ चुका है। ये देखिए बहुत अच्छी तरह ये फ्राई हो चुके थे। अब इनको हम निकाल कर डिश आउट करते हैं। ये है जी इसकी फ़ाइनल लुक। ज़बरदस्त से ये बेकरी स्टाइल हमारे drum stick तैयार हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करके मुझे लाजमी बताइएगा। हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।